देश की सियासत में जब गांधी परिवार का ज़िक्र होता है तो कई राजनीतिक तस्वीरें सामने आती हैं। इस परिवार का संबंध शुरू से ही कांग्रेस से रहा है, लेकिन एक गांधी फैमिली बीजेपी में भी है। नाम है वरुण गांधी, जो पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के बेटे संजय गांधी और बहू मेनका गांधी के पुत्र है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के अमेठी लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने को लेकर अनिच्छुक रहने के कारण पारंपरिक भव्य पार्टी के गढ़ में लोग अब दूसरे गांधी वरुण गांधी के पक्ष में हैं। जब से राहुल गांधी 2019 में अमेठी से भाजपा की स्मृति ईरानी से चुनाव हार गए, तब से उन्होंने अपने पारिवारिक निर्वाचन क्षेत्र को फिर से हासिल करने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई है। राहुल अब केरल के वायनाड से लोकसभा सांसद है और सूत्रों की माने तो राहुल फिर से वायनाड से चुनाव लड़ना पसंद करेंगे। अगर प्रियंका गांधी लोकसभा चुनाव लड़ती है तो उनके अमेठी की जगह रायबरेली को चुनने की भी संभावना है। अनुभवी कांग्रेसी रामकरण सिंह, जिन्होंने दिवंगत संजय गांधी के साथ अपना करियर शुरू किया, उन्होंने कहा कि गांधी परिवार के साथ अमेठी का रिश्ता तब शुरू हुआ जब संजय गांधी ने 1980 में सीट जीती। रामकरण सिंह ने कहा, ऐसा लगता है कि समय अब पूरा हो गया है और ऐसी चर्चाएँ हैं कि अगर राहुल गांधी चुनाव लड़ने के लिए सहमत नहीं होते तो वरुण के अमेठी से चुनाव लड़ने की संभावना है। अगर ऐसा होता है तो हम सभी को खुशी होगी। जब वरुण ने 2014 में लोकसभा चुनाव लड़ा तो उन्होंने अपने दिवंगत पिता के साथ काम करने वाले सभी दिग्गज कांग्रेस नेताओं तक पहुँचने का ध्यान रखा और राजनीतिक मतभेदों के बावजूद उन सभी ने खुले दिल से जवाब दिया और खुले दिल से वरुण का स्वागत किया। सूत्रों ने कहा कि भाजपा द्वारा वरुण गांधी को टिकट देने की संभावना नहीं है, जो पार्टी की नीतियों के अत्यधिक आलोचक माने जाते हैं। वरुण गांधी के एक करीबी सूत्र ने कहा, वरुण अमेठी में स्थानांतरित हो सकते हैं, जबकि मेनका गांधी वापस पीलीभीत जा सकती हैं, जहाँ उनका मजबूत आधार बना हुआ है। वरुण के निर्दलीय चुनाव लड़ने की संभावना है और कांग्रेस और समाजवादी पार्टी उन्हें समर्थन दे रही है। वरुण के अखिलेश यादव के साथ भी अच्छे संबंध है। चर्चा यह भी है कि बीजेपी इस बार के लोकसभा चुनाव में वरुण गांधी का पत्ता काट सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो पीलीभीत सीट से बीजेपी इस बार वरुण गांधी को टिकट नहीं देगी। उनकी जगह पर एक मौजूदा विधायक को चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है। वरुण गांधी फायर ब्रांड नेता माने जाते हैं, उन्हें जो अच्छा लगता है बोलते हैं। कई बार पार्टी से अलग स्टैंड लेने में भी गुरेज नहीं करते हैं। 2009 के आम चुनावों में वरुण ने पहली बार पीलीभीत से चुनाव लड़ा और सांसद बने। 2013 में उन्हें बीजेपी का राष्ट्रीय महासचिव चुना गया।
2013 में वरुण को पश्चिमी बंगाल बीजेपी का प्रभारी भी बनाया गया। यही वो वक्त था जब वरुण को यूपी में मुख्यमंत्री के पद के तौर पर भी देखा जाने लगा था। 2014 के लोकसभा चुनावों में वरुण ने सुल्तानपुर से चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। 2019 के चुनावों में पीलीभीत से फिर से जीत हासिल की और सांसद बने। लेकिन अब 2024 में वरुण के सियासी कद और बीजेपी की राजनीति और रणनीति दोनों में काफी बदलाव आ चुका है। वरुण गांधी और उनकी मां मेनका को अक्टूबर 2021 में पुनर्गठित बीजेपी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी कमेटी से हटा दिया गया था। ऐसे में क्या कहना है आपका इस खबर पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।